हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल educated भारत में। दोस्तों, आज हम पॉलिटी का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं, जो है अंतरिम मंत्रिमंडल और स्वतंत्र भारत का पहला मंत्रिमंडल। दोनों ही मंत्रिमंडल को हम बहुत आसान ट्रिक से याद करेंगे, जो आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। अगर एक बार आप ये ट्रिक को समझ लेते हैं तो हमेशा के लिए आपको ये सारे मंत्रिमंडल किस नेता को मिले हैं वो बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। इसीलिए वीडियो को ज़रूर देखिए, क्योंकि यहाँ से एक ना एक क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर पूछा जाता है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। दोस्तों, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए ताकि आगे भी आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलते रहें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हैं जवाहरलाल नेहरू। इन्हें दिया गया था विदेशी और राष्ट्रमंडल मामले का मंत्रालय। तो इसे आपको याद कैसे रखना है? आप ऐसे याद रखेंगे कि जो जवाहरलाल नेहरू थे, इन्हें विदेश जाना बहुत पसंद था। ठीक है, ये विदेश जाना चाहते थे, अलग-अलग राष्ट्रों में घूमना चाहते थे, तो इन्हें विदेश जाना बहुत पसंद था, अलग-अलग राष्ट्र में जाना पसंद था, इसीलिए इन्हें विदेशी और राष्ट्रमंडल मामले का मंत्रालय दिया गया था। इसके बाद नेक्स्ट है वल्लभ भाई पटेल। इन्हें दिया गया गृह सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय। देखिए यहाँ पे वल्लभ भाई, तो यहाँ पे भाई आ रहा है, भाई हमको कहाँ मिल जाता है? गृह में, मतलब हमारे घर पे भाई होता है, तो आसानी से याद हो जाएगा वल्लभ भाई पटेल यानी कहाँ पर? गृह में, मतलब घर में। इसके अलावा सूचना एवं प्रसारण, देखिए तो भाई जो होता है वो बाहर जाता है और बाहर से सबसे ज़्यादा सूचना लाने का काम कौन करता है? तो वो भाई करता है। इसलिए वल्लभ भाई पटेल से आप याद रखिए, गृह सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय इन्हें दिया गया था अंतरिम मंत्रिमंडल में। नेक्स्ट है बलदेव सिंह। देखिए इनके पास था रक्षा मंत्रालय। अब जिसके पास बल होगा वही तो रक्षा कर पाएगा, तो इसीलिए बलदेव सिंह के पास क्या था? रक्षा मंत्रालय। नेक्स्ट है जॉन मथाई। देखिए मथाई से आपको क्या याद रखना है, इन्हें कौन सा डिपार्टमेंट दिया गया था, कौन सा मंत्रालय? तो उद्योग एवं आपूर्ति। अब जॉन मथाई, मथाई से हमको क्या याद आता है? मथना। हम किसी भी चीज़ को मथते हैं, दूध को मथ के मही दही सब बनाया जाता है, मक्खन बनाया जाता है, तो ये मथने का काम कहाँ पर होता है? उद्योग में होता है। चाहे उद्योग कैसा भी हो, छोटा बड़ा कैसा भी उद्योग हो सकता है, पर वहाँ पर क्या होता है? मथने का काम। तो जॉन मथाई के पास कौन सा मंत्रालय था? उद्योग एवं आपूर्ति मंत्रालय। इसके बाद देखते हैं, इसके बाद है सी राजगोपालाचारी, जिन्हें दिया गया था शिक्षा मंत्रालय। देखिए कोई भी व्यक्ति राज तभी कर पाएगा जब उसके पास क्या होगा, जब उसके पास शिक्षा होगी। अगर किसी व्यक्ति के पास अच्छी शिक्षा है तो वो ज़रूर राज करेगा। कहा जाता है ना, पढ़ लिख लो राज करोगे, तो अगर आप राज तभी कर पाओगे जब आपके पास शिक्षा होगी। तो सी राजगोपालाचारी के पास क्या था, कौन सा मंत्रालय था? तो शिक्षा मंत्रालय। फिर आते हैं सी एच भाभा। देखिए भाभा को तो हम सभी जानते हैं किससे, ऊर्जा से जोड़कर। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर हम सभी ने सुना है, तो ये ऊर्जा से रिलेटेड तो पहले से ही है, तो इनमें तो कोई दिक्कत नहीं होगी कि भाभा के पास कौन सा मंत्रालय था, तो कार्य, खान और ऊर्जा, आपको ऊर्जा से याद रखना है। भाभा एटॉमिक, एटॉमिक यानी कि ऊर्जा की बात हो रही है तो भाभा से आपको ऊर्जा देख के आसानी से याद आ जाएगा। इसके बाद आते हैं राजेंद्र प्रसाद। देखिए राजेंद्र प्रसाद के पास था खाद्य एवं कृषि मंत्रालय। अब जिनके नाम में ही प्रसाद है, उन प्रसाद कैसा होता है? खाद्य सामग्री होती है, खाने की सामग्री होती है। आप ऐसे भी याद रख सकते हैं या फिर आप याद कर सकते हैं कि जो राजेंद्र प्रसाद थे वो हमारे पहले प्रेसिडेंट थे। पहले प्रेसिडेंट मतलब कि पुराने व्यक्ति, पुराने व्यक्ति जो थे वो ज़मीन से जुड़े हुए होते हैं, तो उन्हें क्या करना पसंद होता है? कृषि करना बहुत पसंद होता है। तो राजेंद्र प्रसाद के पास खाद्य एवं कृषि मंत्रालय था। नेक्स्ट है आसफ अली, जिनके पास था रेलवे। ठीक है, आसफ अली के पास क्या था? रेलवे था। अब हम जब भी रेलवे स्टेशन पर जाते हैं तो हम सभी को आस होती है, रेलवे स्टेशन पे जाके हम सभी को आस होती है। तो आस से आप क्या याद रखेंगे? आसफ अली। किसकी आस होती है कि ट्रेन आ रही होगी, थोड़ी देर में आएगी, कभी-कभी लेट हो जाती है, लेकिन फिर भी हमें पता रहता है, आस रहती है हमें कि ट्रेन आएगी। तो आसफ अली के पास कौन सा मंत्रालय था? रेल मंत्रालय। इसके बाद आते हैं जगजीवन राम, जिन्हें, जिनके पास था श्रम मंत्रालय। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है। देखिए हमारा जो जीवन है, अगर हम चाहते हैं कि वो आराम से बीते, ठीक है, जगजीवन राम, अगर हम चाहते हैं हमारा जीवन आराम से बीते तो हमें क्या करना होगा? हमें श्रम करना होगा। आप जितना अधिक श्रम करेंगे आपका जीवन उतना आराम से बीतेगा। तो जगजीवन राम के पास कौन सा मंत्रालय था? तो उनके पास था श्रम मंत्रालय। अब देखिए यही जो हमारा अंतरिम मंत्रिमंडल था, इसमें मुस्लिम लीग के सदस्य भी जुड़े थे। आप सभी को पता होगा कि पाँच मेंबर जो थे मुस्लिम लीग के, वो अंतरिम मंत्रिमंडल में आकर जुड़ गए थे। कब? 26 अक्टूबर 1946 को। ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है। इस दिन अंतरिम मंत्रिमंडल में मुस्लिम लीग के सदस्य भी शामिल हो गए थे। कितने सदस्य शामिल थे? पाँच। तो इनका मंत्रालय भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है और बहुत ज़्यादा पूछा जाता है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलिए अब इन्हें भी याद करते हैं। लियाकत अली खान, जिनके पास था वित्त मंत्रालय। लियाकत अली खान के पास वित्त मंत्रालय था। देखिए यहाँ पे इनके नाम में क्या शुरू हो रहा है? लिया। लिया मतलब लेते क्या? उधार लिया। क्या लिया? उधार लिया। उधार किस चीज़ का ले सकते हैं? वित्त का, पैसे का ही तो उधार लोगे। तो जब भी आप लियाकत अली यानी कि लेना, तो लेते हैं अक्सर उधार लेते हैं। उधार भी क्या ले सकते हैं? वित्त ले सकते हैं, पैसा या फाइनेंस को ही तो उधार लेंगे। तो लियाकत से आपको याद रखना है वित्त मंत्रालय। अब यहाँ पर आता है आई आई चुंदरीगर। आई आई चुंदरीगर के पास कौन सा मंत्रालय था? तो इनके पास था वाणिज्य, वाणिज्य या कॉमर्स। अब इसे कैसे याद रखेंगे? देखिए चुंदरीगर साउंड करता है चुंगी कर। पहले चुंगी कर लगता था, चुंगी टैक्स लगता था। तो जहां भी कर या टैक्स की बातें होती है, किसमें होती है? वाणिज्य में होती है, कॉमर्स में ही तो टैक्स की बातें होती हैं। तो आपको याद रखना है, चुंदरीगर से याद करना है चुंगी कर, और इससे याद रख लेना है कौन से मंत्रालय ने दिया गया था, वाणिज्य मंत्रालय इन्हें दिया गया था। फिर आते हैं अब्दुल रब नश्तर। नश्तर को अगर मैं नश्तार कर दूं तो पहले तार आते थे, तार किसके माध्यम से आते हैं? डाक एवं संचार के माध्यम से ही तो तार आ पाते थे। तो नश्तार को आपको कैसे याद करना है? डाक एवं संचार से। तो अब्दुल रब नश्तार के पास कौन सा मंत्रालय? तो इनके पास डाक एवं संचार मंत्रालय। इसके बाद आते हैं जोगेंद्र नाथ मंडल, जिनके पास था विधि मंत्रालय। इनका नाम बहुत ज़्यादा पूछा जाता है क्योंकि ये दलित नेता थे, लेकिन मुस्लिम लीग की तरफ से इन्हें सीट मिली थी, इसलिए इनका नाम बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो जोगेंद्र नाथ मंडल, देखिए जब भी हमें मंडल बनाना पड़-, पड़ता है या हम 10-12 लोगों को जोड़ के एक मंडल बनाते हैं तो उस मंडल में भी कुछ विधि होती है, उसके भी कुछ कानून होते हैं, तो कानून के तहत ही हम मंडल बना सकते हैं। तो आपको याद रखना है जोगेंद्र नाथ मंडल कौन से डिपार्टमेंट के थे, कौन से मंत्रालय के थे? तो वो थे विधि मंत्रालय के या कानून मंत्रालय के, क्योंकि कोई भी अगर आप मंडल बनाएंगे तो उसमें कोई ना कोई डिसिप्लिन तो हमको रखना पड़ेगा, कोई ना कोई कानून होंगे कि कौन अध्यक्ष होगा, कैसी सीट होगी, कौन कहाँ बैठेगा, किस मंडल में, ये कैसे होगा, विधि या कानून के द्वारा। तो आपको याद रखना है जोगेंद्र नाथ मंडल के पास विधि मंत्रालय था। नेक्स्ट है गजांतर अली खान, और इनको मिला था स्वास्थ्य। देखिए गजांतर, गजांतर में सबसे पहले क्या आता है? गज। गज मतलब होता है हाथी। हाथी जो है उससे स्वस्थ क्या कोई और होगा? वो अच्छा मोटा हट्टा कट्टा होता है, तो सबसे स्वस्थ गज से आपको क्या याद आ जाएगा? हाथी। और हाथी का स्वास्थ्य कैसा रहता है? सबसे बेस्ट होता है। तो आपको याद रखना है गजांतर अली खान के पास स्वास्थ्य मंत्रालय था। ये हमारे पूरे हो गए अंतरिम मंत्रिमंडल। अब इसके बाद हम देखेंगे स्वतंत्र भारत का जो पहला मंत्रिमंडल था, क्योंकि अंतरिम मंत्रिमंडल और स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं और यहीं पर हमको हो जाता है कंफ्यूजन। इसीलिए मैंने दोनों को एक ही वीडियो में डाला है ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो पाए। अब हम देखेंगे स्वतंत्र भारत का पहला मंत्रिमंडल। इसमें सबसे पहले हैं जवाहरलाल नेहरू। तो आप सभी को बताया है जवाहरलाल नेहरू के पास इन्हें विदेश घूमना बहुत पसंद था, तो विदेशी और राष्ट्रमंडल मामले किसे दे दिए गए थे? जवाहरलाल नेहरू को। जब स्वतंत्र भारत का पहला मंत्रिमंडल बना तब भी जवाहरलाल नेहरू के पास विदेशी और राष्ट्रमंडल मामले दे दिए गए और इन्हें साथ ही साथ क्या बना दिया गया? प्रधानमंत्री बना दिया गया। तो अब स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में जवाहरलाल नेहरू के पास एक तो प्रधानमंत्री है वो, दूसरा जो उनके पास पहले से ही है विदेशी और राष्ट्रमंडल मामले, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू को विदेश घूमना बहुत ज़्यादा पसंद था। अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो जैसे मैंने आपको बताया, भाई जो होता है कहाँ होता है? गृह में होता है, घर में होता है। सबसे ज़्यादा सूचना लाने का काम कौन करता है? तो वो भाई करता है। तो सूचना एवं प्रसारण भी किसे मिला है? भाई को मिला है। तो अब क्या कहा गया भाई को कि तुम गृह तो देख रहे हो, सूचना भी ला रहे हो, तो एक काम करो, राज्यों के मामले भी तुम ही देख लो। मतलब सरदार वल्लभ भाई पटेल के पास गृह मंत्रालय, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय और साथ ही साथ राज्यों के मामले वाला मंत्रालय दिया गया था पहले मंत्रिमंडल में स्वतंत्र भारत के। इसके बाद नेक्स्ट है राजेंद्र प्रसाद। देखिए राजेंद्र प्रसाद के पास खाद्य एवं कृषि, पहले भी इनके पास क्या था? खाद्य एवं कृषि मंत्रालय था। और जब पहला मंत्रिमंडल बना स्वतंत्र भारत का, उसमें भी इन्हें क्या दिया गया? खाद्य एवं कृषि दी गई। क्योंकि जो व्यक्ति ऑलरेडी जमीन से जुड़ा हुआ है वो कृषि करना चाहता है, तो हम उससे कृषि क्यों छीनेंगे? तो जो पहले इनके पास मंत्रालय था वही मंत्रालय इनको दिया गया। इसके बाद देखते हैं, इसके बाद आते हैं जॉन मथाई। जॉन मथाई अभी हम देख कर आए मथना, इनके पास कौन सा मंत्रालय था अंतरिम सरकार में? इनके पास था उद्योग एवं आपूर्ति, कि मथने वाला काम किसमें होता था? उद्योग में होता है। लेकिन इन्हें स्वतंत्र भारत में कौन सा डिपार्टमेंट दे दिया गया? रेलवे डिपार्टमेंट इन्हें दे दिया गया। अब इन्होंने तो रेलवे ज्वाइन कर लिया, तो जो इनका उद्योग एवं आपूर्ति था ये किसके पास गया? तो ये गया श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी के पास। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि पहले जॉन मथाई के पास क्या था? उद्योग एवं आपूर्ति था। लेकिन जैसे ही इन्होंने रेलवे ज्वाइन किया वैसे ही श्यामा प्रसाद मुखर्जी को उद्योग एवं आपूर्ति दे दिया गया। देखिए मुखर्जी और आपूर्ति ये राइम कर रहे हैं आपस में, तो आसानी से आपको याद हो जाएगा कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी के पास उद्योग एवं आपूर्ति मंत्रालय दिया गया था स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में। नेक्स्ट है बलदेव सिंह। तो देखिए पहले भी जिसके पास बल था वही रक्षा करता था, अभी भी जिसके पास बल है वही रक्षा करेगा, तो आसानी से ये याद हो जाएगा। इसके पास आता, इसके बाद आएगा मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को क्या दिया गया? शिक्षा मंत्रालय दिया गया। इससे पहले शिक्षा मंत्रालय किसके पास था? तो सी राजगोपालाचारी के पास था। देखिए कहा जाता है कि जिसके पास शिक्षा होगी वही क्या करेगा? राज करेगा। तो राजगोपालाचारी के पास क्या था? शिक्षा मंत्रालय था। लेकिन अब किसे स्वतंत्र भारत में किसके पास चला गया ये मंत्रालय? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। ये कलाम को हम कलम भी पढ़ सकते हैं, ठीक है, कलम। शिक्षा में सबसे इंपॉर्टेंट रोल कौन प्ले करता है? तो कलम, जो हमारा पेन होता है वही सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद में आपको कलाम को कलम पढ़ना है, कलम से आपको तुरंत माइंड में आ जाएगा कि शिक्षा, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के पास शिक्षा मंत्रालय दिया गया था। अब इसके आगे देखते हैं, इसके आगे है राजकुमारी अमृत कौर, जिनके पास है स्वास्थ्य मंत्रालय। राजकुमारी अमृत कौर के पास कौन सा मंत्रालय? तो स्वास्थ्य मंत्रालय। इससे पहले ये मंत्रालय किसके पास था? गजांतर अली खान के पास। गज मतलब होता है हाथी, हाथी से स्वस्थ कोई नहीं है, तो स्वास्थ्य मंत्रालय अंतरिम सरकार में गजांतर अली खान को दिया गया। लेकिन जिस व्यक्ति ने अमृत पी रखा है, जिसने अमृत पी लिया है, उसका स्वास्थ्य तो सबसे अच्छा रहेगा। ठीक है, अब यहाँ पे कौन है? राजकुमारी अमृत कौर। ये समझिए इन्होंने क्या पी रखा है? अमृत पी रखा है। जिसने अमृत पिया है उसका स्वास्थ्य कैसा रहेगा? सबसे अच्छा रहेगा। तो राजकुमारी अमृत कौर को स्वास्थ्य मंत्रालय दिया गया है। इसके बाद आते हैं डॉक्टर बी आर अंबेडकर। सभी को पता है संविधान के पिता डॉक्टर बी आर अंबेडकर को कहा जाता है। तो इन्हें किसका मंत्रालय दिया जाएगा? विधि मंत्रालय, कानून मंत्रालय जो था, जो हमारे संविधान के पिता हैं बी आर अंबेडकर, उनके पास ही रहेगा। तो ये याद करना भी बहुत ईजी है। अब आगे देखते हैं। नेक्स्ट है षणमुगम शेट्टी। षणमुगम शेट्टी देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये है वित्त मंत्रालय। इनके पास कौन सा मंत्रालय दिया गया था स्वतंत्र भारत में? वित्त मंत्रालय। वित्त यानी क्या होता है? फाइनेंस या फिर पैसा। जब व्यक्ति के पास ज़्यादा पैसा आने लगता है तो वो सट्टा खेलने लगता है। जब व्यक्ति के पास ज़्यादा पैसा आता है तो वो क्या करने लगता है? सट्टा खेलने लगता है। तो आपको कैसे याद रखना है? वित्त यानी पैसा आया तो व्यक्ति ने क्या किया? सट्टा खेलना शुरू कर दिया। तो इससे आपको शेट्टी याद आ जाएगा। सट्टे से आपको क्या याद आएगा? शेट्टी। तो षणमुगम शेट्टी के पास कौन सा मंत्रालय? वित्त मंत्रालय। इसके बाद है रफ़ी अहमद किदवई, जिनके पास था संचार मंत्रालय। देखिए मोहम्मद रफ़ी के गाने तो आप सभी ने सुने होंगे, कई बार सुने होंगे। तो मोहम्मद रफ़ी के गाने हम कैसे सुन पाते हैं? संचार के माध्यम से ही सुन पाते हैं, चाहे रेडियो में सुने, चाहे टीवी में सुने या मोबाइल में सुने, तो ये संचार का एक माध्यम है। तो रफ़ी के गाने कहाँ मिलेंगे? संचार में मिलेंगे। तो आपको आसानी से याद हो जाएगा रफ़ी अहमद किदवई, जिनके पास कौन सा मंत्रालय था? संचार मंत्रालय। नेक्स्ट है वी एन गॉडगिल, जिनके पास था कार्य, खान और ऊर्जा। अब यहाँ पे देखिए गॉडगिल में एक वर्ड आ रहा है गॉड। गॉड का मतलब होता है भगवान। भगवान जो होते हैं वही हमें खाने को देते हैं और इसी खाने से हमको ऊर्जा आती है। आपको कैसे याद रखना है? गॉडगिल में जो गॉड है, गॉड ही तो हमें खाने को देते हैं और इसी खाने से हमको ऊर्जा आती है। तो हमें याद क्या रखना है? वी एन गॉडगिल के पास कार्य, खान और ऊर्जा मंत्रालय दिया गया था स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में। इसके बाद एक ही मंत्रालय बचता है और एक ही व्यक्ति बचते हैं जो है सी एच भाभा, जिनके पास पहले क्या था? कार्य, खान, ऊर्जा थी, लेकिन अब सी एच भाभा के पास क्या आ गया है? वाणिज्य या कॉमर्स इन्हें दे दिया गया। यहीं पे दोस्तों हमने सारे दोनों मंत्रिमंडल को कवर कर लिया है, जितने नेता थे, कौन सा मंत्रालय इनके पास था, ये भी कवर कर लिया है। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।